जय हिन दोस्तो आठ रुपे 23 पैसे के आसपास जो ट्रेड कर रहा है एच सी सी यानि हिंदुस्तान कंस्ट्रक्शन कंपनी लिमिटेड जो एंजिनेरिंग और कंस्ट्रक्शन सेक्टर का हिस्सा है कंपनी उस स्टॉक के बारे में एनालेसिस और स्टेडी करेंगे कंपनी का मार्केट कैप 1245 करोड शेर का PE शूनिय और फेस वैल्यू है एक और करजा जो है उस पर हमें थोड़ाद ज्यान देना होगा वो है 3370 करोड जी हां 3370 1245 करोड का मार्केट कैप और उसे लगवक तीन गुना ज्यादा करजा है कंपनी के उपर जी हां 52 वीक लो 3.6 और 52 वीक हाई 10.87 और स्टॉक जो है भी ट्रेड कर रहा है 8.23 और आज के सेशन का लो 8.21 और हाई 8.41 कम्पनी की शेर होलिंग को रेखे तो रिटेल निवेशों के पास सबसे जादा 35% का हिस्सा प्रमोटर्स के पास 34.71 परसेंट का हिस्सा डी आई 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 गरेलो संस्थागत निवेशों के पास 18.96 परसेंट का हिस्सा और एफ आई आई के बास 11.32 परसेंट का हिस्सा गर प्रमोटर्स होल्डिंग को देखे तो पिछले पांच कौर्टर्स में होल्डिंग उत्री ही रही है पर नेगेटिव बात यहां पर यह है कि उस होल्डिंग में से 92% प्रमोटर्स में गिरवी रख दिये हैं पिछले पांच कौर्टर्स में जिहां तो दो नेगेटिव पॉइंट से सामने हमारे यह आ गया है कि कंपनी के उपर करजा बहुत ज्यादा है अपने मार्केट के अपर में लगबक्त तीन गुना और कंपनी ने 92% शेर्स गिरवी रखे हैं उनके पास जितने है उसमें से 92% शेर्स गिरवी रखे हैं पर जो नी two right और अठ्रह में कंपनीक क्लशेस में थी उन्नीस में भी लॉसस में थी है ठीक बट 2020 मि कंपनी प्रमिट में आचुकि ए जै हाँ आप देख सकते हैं प्रॉफिट थोड़ा फाइनेशल में जाएंगे थोड़ा नंबर्स को देखेंगे वहाँ पर थोड़ी क्लेरिटी मिलने की उम्मीद है और वह है यह आप देख सकते हैं इनकम जो थी नेगेटिव थी वह कंपनी यहां पर प्रॉफिट में आ चुकी है और इप्स भी जो नेगेटिव था वह पॉजिटीव हो चुका है इन दो चीज़ों को भी नोट करना है है और कुछ एप्स और वेपसाइट्स के नाम आपके लिए प्लीज जाहिए रिसर्च क के कुछ भी नहीं करना है एक्विटी मार्केट्स में चीक है अब यह जो चार्ट है हमारे पास वो मंतली बेसेस पे हैं तो स्टॉप का जो आल्टाम हाई है वो है दो हजार आट के आसपास का और हाई है 124 रुपे जी हां 124 रुपे का शेर आज 8 रुपे के लबग कर रहा है जैसा मैंने पहले भी पहले भी कहा था खोईने के लिए बहुत कम है इस स्टॉप में पॉजिटिव और नेगेटिव को हमने देख लिया है नेगेटिव कर्ज ज्यादा है प्रमोटर से 92 परसेंट शेर गिरी रखे उनके पास जितने हैं उन में से और जो पॉजिटिव चीज है कि इस साल कमप्ली प्रॉफिट माही है पिछने साल 2020 में कमप्ली प्रॉफिट माही है तो क्या यह टर्नराउंड की शुरुबात है हम यही जानने की कोशिश कर रहे हैं चार्ट को अब हम डेली बैसेस पे कनवर्ट करेंगे और कुछ ऐसा पोजिशन हमें देखने म मिल रहा है यहां पर अगर हम देखे तो स्टॉप जो है पिछले दिनों इस बहुत बढ़िया सा सपोर्ट ले रहा है आप देख सकते हैं और वह है 7.7 जी हां मैं आप एक लाइन ड्रॉफ लाइन ड्रॉफ कर दिए 7.7 मैं कहना यह चाहता हूं कि अगर आपको आपके पोट प्रिफोलियो है उसमें आप सोच रही हो कि आप इस टॉप को एड करोगे तो जो लेवल है जिसे पर आप कर सकते हो वह है 7.7 पहला लेवल चिक है दूसरा लेवल कौन सा होगा 7.7 आ गया है और दूसरा लेवल है यह और वह है 7.1 येस 7.1 आप देख सकते हैं पिछले दिन स्टॉप वही पर रेजिस्टेंस ले रहा था एक बार उसके आसपास गया दूसरी बार कोशिश की तीसरी बार निकल गया तो 7.1 दूसरा लेवल है और उसके बाद का एक लेवल है इंपॉर्टेंट वह है 6.4 अब देख सकते हैं स्टॉप उसी के आसपास एक ब्रेक सबसे पहले मैं लिक देता हूं आपके लिए आपर निचलेस तरहों पर खरीदना है तो 7.7 7.1 या 6.4 पे आप इस टॉप को आपके पहनी पॉर्टफोलियो में एड करने के वार में सोच सकते हैं जी हां सोच सकते हैं इन लेवल के आसपास 7.1 ए 6.4 ठीक है ये कुछ इंप तो ये तो हुई पहली संभावना की स्टॉप नीचे की तरफ जाएगा तो क्या होगा ये दूसरी संभावना है और वो है स्टॉप रेंज बाउंड हो गया तो इसी रेंज के आसपास स्टॉप घूंदे रहेगा अब हम बात करेंगे ऊपर के लेवल स्टॉप आपर निकल 985 एक इंपोर्टल रेजिस्टन्स का लेवल है ये ये अगर 8.85 के उपर स्टॉप निकलता है लाइक हमें क्लोजिंग मिलती है तो सबसे पहला लेवल जो है पिछले दूनों का वह है यह 10.95 जी 10.95 के असपा स्टॉप जो है जाने की पूरी कोशिश कर सकता है 10.95 और चाथी दूसरा लेवल भी हापके लिखना जाँगा वह वह 12.2 येस 10.95 से लेके 12.22 स्टॉप जो है लेवल दिखा सकता है आने वाले दिरों में 12.2 मैंने क्यों कहा वह भी बता देता हूं 12.2 है आप देख लीजए लाइन ड्रॉप कर दिया है आप चलेंगे पिछले दिनों अब हम देख सकते हैं जन्वरी में जो स्टॉप है इसे के आसपास रेजिस्टेंस लिया तो स्टॉप में जन्वरी इसे लेवल के आसपास फिर से जाने के पोशिश पूरी कर सकता है तो हमने के सारहिए प्रॉट के बारे में बात कर गया है उपर के तरफ जाएगा तो कितना जाएगा नीचे जाएगा तो कितना जाएगा को और यह इंपॉर्टेंट हैράउ यह त्राइंगल पैटन का स्टॉप जूब यह पूरी शंबावन और कोशिश करने वाटाश रहा है वो भी बता दिया है और रेंज बाउंड होगा वह भी संभावना हमने डिसकस कर लिया है और पैसा लगाना होता है अगर किसी कारण वह पैसा जीरो हो जाए तो हमें को फरक नहीं पड़ना चाहिए जैसे वह चूटा सा हो सकता है या पांड्स या हजार रुपय सबकी अपनी capacity अलग होती है या उतना होना चाहिए जैसे suppose कि आपका portfolio में exposure है दस लाग रुपय का तो दस लाग का 1% होता है 10,000 जी हां 1% दस लाग का होता है 10,000 तो 10,000 रुपय आपने penny shares के लिए allocate कर दिया और उसमें suppose आपको पसंद आगे 5 बढ़िया से penny shares तो हर एक quality stock में 22,000 रुपय करके आप डाल जीजिए ठीक है और penny stocks circuit to circuit trade करते हैं तो ऐसा हो सकता है कि बहुत ही कम समय में आपके पैसे 2 या 3 गुना हो जाए तो जब भी आपके पैसे बहुत कम समय में 2 गुना हो जाए आपको make sure करना है कि आपने आपका capital invested जो है amount 2000 रुपय इसके बार में ब होंगे और आगे जाके stock multi-wagger बनता है आपका फाइदा है किसी करन डेलिस्ट हो गया value zero हो गई तो कोई भी नुक्सान नहीं है आपको कि आपने जो पैसे invest किये थे वो पैसे आपको already मिल चुके है जब पैसे double हुए थे अपने capital withdraw कर लिया है capital withdraw करने का फाइदा और एक है कि इससे आपको और एक opportunity मिलती है किसी बढ़िया से penny stock में invest करने के लिए कि स्टॉक्स इस दो या तीन या पांच नहीं है बहुत सारे इसे penny stock से जो market में अभी भी unnoticed है जिस पर लोगों की नजर नहीं गई है करने का फाइदा यह है आपको दूसरी और एक company में पैसे निवेश करने का मौका मिल जाएगा वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा motivation मिलती है आपके लिए ऐसी बड़ी आसी वीडियो लाने के लिए और पूरी कोशिश होती है कि साथ से 8 मिनिट के दर्मान जदा से जानकरी है अब गतिख वीडियो के मार्जम से पहचाई जाई तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा पर पहली बार आया हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब पीजिएगा तो शुक्रिया वीडियो देखने के लिए जय हिंद We वंदे मातरम